गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं गुड्डू कुमार और आप देख रहे हैं ABC science coaching centre. दोस्तों, आज हम math का वेरी important question बता रहा हूं, जो कि सभी मैं ट्रिकली माध्यम से बताऊंगा और ये सभी क्वेश्चन सेट पैटर्न क्वेश्चन है जो पिछली ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं या ये बार-बार आते हैं। ये सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दिया है किसी कमीज का मूल्य पंद्रह परसेंट छूट देने के बाद एक सौ उन्नीस रुपया है, तो छूट के पहले कमीज का अंकित मूल्य ज्ञात करें। सबसे पहले पंद्रह परसेंट छूट, अगर बाय the way सौ रुपया रहे, सौ रहेगा तो सौ का पंद्रह परसेंट कितना हो जाता है, पचासी। तो यानी सीधे लिखा देंगे पचासी प्रतिशत बराबर एक सौ उन्नीस। तो एक परसेंट बराबर अगर निकालेंगे तो एक सौ उन्नीस बटा पचासी, और चूँकि हम सौ माने थे तो इसलिए सौ बराबर हो जाएगा एक सौ उन्नीस बटा पचासी गुना सौ। अब देखिए काटते हैं, सत्रह पचे पचासी और सत्रह सते उन्नीस से पाँच से काटेंगे बीस पचे सौ। अब दोनों को गुना कर देंगे, सात गुना बीस तो बीस सते चार से। ये ऑप्शन नंबर कितना है, बी। तो यही बी ऑप्शन नंबर बी मेरा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, दिया है तीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत और दस प्रतिशत के क्रमिक वर्षों के समतुल्य का एकमात्र बट्टा क्या होगा। देखिए इसके पिछले वीडियो में हम बताए थे कि पहले दो गो को निकालेंगे, फिर जो आएगा उससे दो गो को निकालेंगे। इस बार हम एक दूसरा एक और ट्रिक बता रहे हैं, वो और सिंपल है, वो और कैसे बनेगा। सबसे पहले कितना दिया है, तीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, सौ, दस प्रतिशत। तो सबसे पहले निकालेंगे सौ, सौ लिख दिए। अब देखिए सौ में तीस प्रतिशत है, तो तीस प्रतिशत है तो सौ का तीस घटा दीजिए तो कितना आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा सत्तर, यानी सत्तर बटा सौ गुना, अब कितना है, बीस प्रतिशत है, बीस प्रतिशत सौ का कितना हो जाएगा अस्सी, तो अस्सी बटा सौ गुना दस प्रतिशत है तो हो जाएगा कितना नब्बे, तो नब्बे बटा सौ। अब सबको काट दीजिए, ये जीरो से ये जीरो कट गया, ये जीरो से ये जीरो कट गया, ये से ये कट गया, ये से ये कट गया, बचा कितना आठ सते छप्पन, छप्पन में गुना नौ बटा दस गुना कर देंगे, नौ छक चौवन की चार और नौ पचे पैंतालीस और नौ पचे पैंतालीस और पाँच पचास बटा दस हो जाएगा। तो ये कितना हो गया पचास पॉइंट चार। चूँकि हम माने थे कितना सौ लेके चले थे, तो सौ में से पैंतालीस पचास पॉइंट चार माइनस कर देंगे। जब माइनस करेंगे तो मेरा कितना आ जाएगा यहाँ आ जाएगा छः, यहाँ आ जाएगा नौ और यहाँ आ जाएगा चार, यानी उनचास पॉइंट छः, उनचास पॉइंट छः जीरो मेरा ऑप्शन नंबर कौन सा है, बी है। तो यही मेरा आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये वीडियो अगर अच्छा से समझ में आ रहा है तो एक लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर कर दें। तो नेक्स्ट चलते हैं। दिया है एक दुकानदार अपने माल का दाम साठ प्रतिशत अधिक रखकर पच्चीस परसेंट छूट देता है, यानी पहले साठ परसेंट अधिक रख देता है दाम और पच्चीस परसेंट छूट देता है। यदि क्रय मूल्य, यानी यदि वह दो हज़ार रुपया में ख़रीदा है तो उसका विक्रय मूल्य क्या है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे कि वो साठ प्रतिशत अधिक अंकित करता है, उसके बाद वो छूट दे रहा है, तो साठ प्रतिशत अंकित करेगा अधिक। तो सबसे पहले निकालेंगे क्रय मूल्य कितना है, दो हज़ार रुपया। तो दो हज़ार का साठ प्रतिशत अधिक हो रहा है, अधिक यानी लाभ हो रहा है, तो लाभ हो रहा है तो साठ में सौ जोड़ देंगे यानी एक सौ साठ बटा सौ, यानी कितना अंकित कर रहा है इससे ये निकलेगा। तो अंकित मूल्य निकल जाएगा इतना, काट देंगे जीरो से जीरो, सोलह दूना बत्तीस, यानी बत्तीस सौ रुपया उसका अंकित मूल्य है। ठीक है, तो अब कह रहा है इसका पच्चीस परसेंट छूट देता है, तो अब छूट निकाल देंगे तो विक्रय मूल्य निकल जाएगा, यानी हो जाएगा बत्तीस सौ इंटू, अब सौ में से पच्चीस घटा देंगे, जितना रहेगा उतना सौ में से घटा देंगे, और बटा में कितना हो जाएगा सौ। अब देखिए बत्तीस सौ गुना पचहत्तर बटा सौ, अब ये जीरो से ये जीरो कर देंगे, ये जीरो से ये जीरो कर देंगे। अब बत्तीस गुना पचहत्तर कर दीजिए, बत्तीस में पचहत्तर से गुना कर दीजिए तो आपका आ जाएगा चौबीस सौ, और ये चौबीस सौ दिया है ऑप्शन नंबर बी, तो मेरा ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर दिया है निम्न क्रमवार बट्टे के श्रेणियों में कौन सी श्रेणी एक ग्राहक के लिए सबसे अच्छी है। तो सबसे पहले इसको जोड़ेंगे कितना हो रहा है, तो तीस बीस पचास दस साठ, ये साठ आ रहा है, ये आ रहा है पच्चीस और पाँच तीस दस चालीस बीस साठ, ये भी साठ है। ये कितना दे रहा है तीस दस चालीस दस पचास पाँच पाँच पचपन, ये पचपन परसेंट छूट दे रहा है, ये साठ प्रतिशत है, ये भी साठ प्रतिशत है। अब ये कितना है पच्चीस से पाँच तीस दस चालीस दस पचास प्रतिशत, तो ये कम छूट दे रहा है, ये कम छूट दे रहा है, दोनों कैंसिल हो गया। अब ये साठ और ये साठ है, दोनों साठ परसेंट छूट दे रहा है। तो याद रखना है कि जहाँ भी फर्स्ट वाला ज़्यादा रहे, यानी फर्स्ट वाला परसेंटेज जो ज़्यादा देता है वही इसका ज़्यादा फायदे के लिए होता है ग्राहकों के लिए। ये फर्स्ट वाला में इसमें पच्चीस परसेंट है, इसमें तीस परसेंट है, तो मेरा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सिंपल सा ट्रिक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा तीस परसेंट। फिर से देखिए, क्या है। सबसे पहले हम देखेंगे कि कौन कितना कितना छूट दे रहा है। तो ये साठ है, ये साठ है, ये पचपन दे रहा है, ये पचास दे रहा है। तो पचपन और पचास कम है तो वो नहीं आएगा। अब ये दो गो में हमको देखना है कि फर्स्ट वाला परसेंटेज कौन ज़्यादा छूट दे रहा है। तो फर्स्ट वाला में ए में जो तीस प्रतिशत है वो ज़्यादा रहे दे रहा है, उसके बाद बीस है, उसके बाद दस है, इसमें पच्चीस है, बीस है, पंद्रह है। तो यानी मेरा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं। दे रहा है दो नल पी तथा क्यू मिलकर एक खाली घड़े को 18 सेकंड में भरते हैं। कितना सेकंड में? 18। तो क्यू इसे 24 सेकंड में भर सके। यदि 24 सेकंड में क्यू भर देता है तो पी इसे कितना देर में भरेगा? तो इसका सिंपल सा ट्रिक है एक्स वाई बटा एक्स माइनस वाई, जिसमें जो बड़ा अंक होता है वो एक्स होता है और छोटा वाला वाई हो जाता है। तो सबसे पहले बड़ा हो जाएगा एक्स, यानी 24 गुना अठारह बटा चौबीस माइनस अठारह। तो फिर से लिख देंगे चौबीस गुना अठारह बटा आठ छः चौदह, छः चौका चौबीस, यहाँ काट देंगे छः से चार बार में छः चौका चौबीस, तो कितना आ जाएगा चार गुना अठारह, अठारह चौक बहत्तर, यानी बहत्तर सेकंड, ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करते रहें। नेक्स्ट है, ये आप बना करके नीचे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइएगा। अगर नहीं बने तो इसको हम नेक्स्ट पार्ट में इसका सॉल्यूशन बताएंगे। दिया है ए क्यू बी क्यू, ए एक का क्यू, दो का क्यू, तीन का क्यू, चार का क्यू, अगर दस के क्यू तक रहे तो ये कैसे बनेगा। इसका एक सिंपल सा फार्मूला है, उस फार्मूले से आप आसानी से बना सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों को शेयर कर दें। और हाँ, अगर इस चैनल पे जो भी नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबा दें। जय हिंद।